हेलो दोस्तों, नमस्कार। K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम 1500 क्वेश्चंस की सीरीज़ का थर्ड पार्ट स्टार्ट करेंगे, जिसमें 30 क्वेश्चंस होंगे। यह क्वेश्चंस टॉपिक वाइज हैं और लास्ट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम जो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, इनमें से कौन सा प्रयोजन प्राथमिक प्रयोजन कहलाता है? फर्स्ट ऑप्शन है मानसिक प्रयोजन, सेकंड है शारीरिक प्रयोजन, थर्ड है सामाजिक प्रयोजन, फोर्थ है शैक्षणिक प्रयोजन। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा प्राथमिक प्रयोजन कहलाता है। तो आंसर दीजिएगा यहाँ पे, आंसर दीजिए यहाँ पे, 5 सेकंड का समय आपके पास में। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सेकंड आंसर हो जाएगा शारीरिक प्रयोजन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं हथियार में। परिवार को जीवन की प्रारंभिक पाठशाला के नाम से किसने संबोधित या संबोधित किया है? फर्स्ट ऑप्शन है दुर्मुखी, सेकंड है मैक्स वेबर, थर्ड है प्लेटो और अरस्तु, फोर्थ है स्पेंसर। क्वेश्चन पूछा गया है कि परिवार को जीवन की प्रारंभिक पाठशाला के नाम से किस मनोवैज्ञानिक ने संबोधित किया है। क्वेश्चन इस प्रकार से है, आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट होगा फर्स्ट, परिवार को जीवन की प्रारंभिक पाठशाला के नाम से दुर्मुखी जी ने संबोधित किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा के उद्देश्य बदलते रहने चाहिए क्योंकि समाज, फर्स्ट ऑप्शन है का स्वरूप स्थिर रहता है, सेकंड है सामाजिक परिवर्तन कठिन है, थर्ड है शिक्षा से ही बदलता है, फोर्थ है परिवर्तनशील है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा के उद्देश्य बदलते रहने चाहिए क्योंकि समाज किस प्रकार का है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर होना चाहिए हमारा यहाँ पे करेक्ट फोर्थ, परिवर्तनशील है। समाज कैसा है हमारा, परिवर्तनशील है और उसी के अकॉर्डिंग हमारी शिक्षा में बदलाव होते रहने चाहिए समय के अकॉर्डिंग। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन देखेंगे, बाल केंद्रित शिक्षण विधि का उद्देश्य होता है। फर्स्ट ऑप्शन है छात्रों में मुक्त ढंग से सीखने की योग्यता का विकास करना, सेकंड है छात्र में स्वतंत्र कौशलों का विकास करना, थर्ड है छात्रों में आत्मनिर्भरता का विकास करना, फोर्थ है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया बाल केंद्र शिक्षण विधि का उद्देश्य क्या होता है। तो यहाँ पे आंसर दीजिएगा, यहाँ पे तो जैसे बात करते हैं यहाँ पे छात्रों में मुक्त ढंग से या स्वतंत्र रूप से सीखने की योग्यता का विकास करना बाल केंद्रित विधि का होता है। छात्रों में स्वतंत्र कौशल का विकास करना ये भी काम होता है। छात्रों में आत्मनिर्भरता का विकास करना ये भी इसका शिक्षण का उद्देश्य होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा फोर्थ आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा का प्रसार सॉरी प्रचार प्रसार क्यों आवश्यक है? फर्स्ट ऑप्शन है साक्षरता का प्रतिशत बढ़ाने के लिए, सेकंड है लोगों को शिक्षा के प्रति आकृष्ट करने हेतु, थर्ड है शिक्षकों को नौकरी देने हेतु, फोर्थ है लोगों को समाज का उपयोगी अंग बनाने के लिए। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा का प्रचार प्रसार क्यों आवश्यक है? आंसर दीजिए यहाँ पे, पांच सेकंड का समय आपके पास में। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा फोर्थ, लोगों को शिक्षा के प्रति आकृष्ट करने हेतु। तो आंसर आंसर सॉरी फोर्थ नहीं होगा यहाँ पे, सेकंड हो जाएगा, माफ कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा तभी सार्थक होगी तब या जब वह है, फर्स्ट ऑप्शन है पाठ्यक्रम केंद्रित हो, सेकंड है शिक्षक केंद्रित हो, थर्ड है समाज केंद्रित हो, फोर्थ है छात्र केंद्रित हो। तो यह क्वेश्चन पूछा जाएगा कि शिक्षा कब सार्थक होगी? जब वह छात्र केंद्रित हो, क्योंकि छात्र के अकॉर्डिंग शिक्षा होनी चाहिए, न कि छात्र शिक्षा के अकॉर्डिंग छात्रों को कन्वर्ट किया जाए। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा फोर्थ आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रत्येक छात्र की आवश्यकता का ध्यान रखना, सेकंड है छात्रों को मनमानी करने की छूट देना, थर्ड है छात्रों को निःशुल्क शिक्षा देना, फोर्थ है शिक्षण में छात्रों का पूर्ण सहयोग लेना। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है कि छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय क्या है? तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर करेक्ट होगा शिक्षण में छात्रों का पूर्ण सहयोग लेना, आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करते रहते हैं में। शिक्षा में दंड की मुख्य हानि है। फर्स्ट ऑप्शन है यह स्थायी बल सुधार नहीं है, सेकंड है इससे विद्यार्थियों में अरुचिकर भावना की उत्पत्ति होती है, थर्ड है यह छात्रों में घबराहट को जन्म देता है, फोर्थ है यह समूह में भाईचारे की भावना को रोकता है। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि शिक्षा में दंड की मुख्य हानि क्या है? तो यहाँ पे जैसे बात करेंगे, इससे छात्रों में या विद्यार्थियों में अरुचिकर भावना की उत्पत्ति हो सकती है या हो जाती है। तो आंसर कौन सा होगा हमारे यहाँ पे? Second answer.
अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आए चैनल को शायद लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षा एक पुस्तक है, सेकंड है शिक्षा एक व्यवसाय है, थर्ड है शिक्षा वह है जो केवल शिक्षकों से मिलती है, फोर्थ है शिक्षा ज्ञान तथा अनुभव है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा क्या है? शिक्षा ये होती है कि हमें ज्ञान प्रदान करती है और हमें अनुभव से प्राप्त होती है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक विद्यालयों में अंग्रेजी की शिक्षा अनिवार्य कर देनी चाहिए क्योंकि इससे फर्स्ट ऑप्शन है छात्रों में आत्मविश्वास बढ़ता है, सेकंड है विदेश में जाने के लिए अवसर बढ़ते हैं, थर्ड है सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ती है, फोर्थ है रोजगार के अवसर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक विद्यालयों में अंग्रेजी शिक्षा की अनिवार्य कर देने से इससे क्या होगा? तो इससे छात्रों में आत्मविश्वास बढ़ेगा। तो आंसर कौन सा होगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनौपचारिक शिक्षा का आरंभ होता है। फर्स्ट ऑप्शन है किसी संस्था से, सेकंड है परिवेश से, फोर्थ है सॉरी थर्ड है सुनियोजित ढंग से, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो यह क्वेश्चन पूछा रहा है कि अनौपचारिक शिक्षा का आरंभ कहां से होता है? तो जैसे कि बात करते हैं अनौपचारिक शिक्षा जो होती है वो हमें अपने वातावरण से प्राप्त होती है, जो हमारे आसपास में घटना घट रही होती है उनसे सीखी गई सीख को ही हम अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सेकंड, परिवेश से मिलती है हमें अनौपचारिक शिक्षा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनिवार्य शिक्षा के मार्ग में बाधाएं हैं। फर्स्ट ऑप्शन है अपव्यय की समस्या, सेकंड है जनचेतना की कमी, थर्ड है शिक्षा महत्व की अज्ञानता, फोर्थ है ये सभी। तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अनिवार्य शिक्षा के मार्ग में बाधाएं या समस्याएं क्या है, तो जैसे कि हम बात करते हैं अपव्यय की समस्या, इन्वेस्ट करने की आर्थिक प्रॉब्लम भी एक समस्या होती है, जनचेतना की कमी जैसे कि लोगों में जागरूकता की कमी भी होती है, और शिक्षा महत्व की अज्ञानता, शिक्षा के बारे में अज्ञानता की भी कमी होती है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा ये सभी फोर्थ आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा की पाठ्यचर्या बदलती रहनी चाहिए क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन है समाज शिक्षा को इसके लिए विवश करता है, सेकंड है समाज की आवश्यकताएं बदलती रहती हैं, थर्ड है इससे ही समाज में परिवर्तन आता है, फोर्थ है पाठ्यचर्या सामाजिक निर्देश का पालन करती है। तो जैसे क्वेश्चन पूछा था कि शिक्षा की पाठ्यचर्या बदलती रहनी चाहिए, क्यों बदलती रहनी चाहिए, ये क्वेश्चन में पूछा गया। क्योंकि जैसे कि हम बात करते हैं कि समाज की आवश्यकताएं बदलती रहती है, इसी प्रकार से शिक्षा की पाठ्यचर्या भी बदलती रहनी चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा हमारे यहाँ पे सेकंड, टिक कर देंगे यहाँ पे, सेकंड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं, जिससे आपको नोटिफिकेशन माध्यम वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, बाल केंद्रित शिक्षा निम्नलिखित शिक्षा दर्शन की देन है। फर्स्ट ऑप्शन है आदर्शवाद, सेकंड है प्रकृतिवाद, थर्ड है साम्यवाद, फोर्थ है प्रयोजनवाद। तो यहाँ पे बाल केंद्रित शिक्षा के बारे में पूछा जा रहा है, यह किसकी देन है या किस दर्शन की देन है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड का समय आपके पास में। आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, प्रकृतिवाद की देन है बाल केंद्रित शिक्षा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान शिक्षा में प्रचलित प्रवृत्ति यह है कि फर्स्ट ऑप्शन है बालकों की विकास वृद्धि का मूल्यांकन उनके व्यवहार के माध्यम से किया जाए। सेकंड है छात्रों पर किसी भी प्रकार का कठोर नियंत्रण लागू न किया जाए। थर्ड है छात्रों पर अधिक प्रभावी अनुशासन नियम लागू किए जाएं। फोर्थ है छात्रों के पाठ्यक्रम को सुदृढ़ किया जाए। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा कि वर्तमान शिक्षा में प्रचलित प्रवृत्ति यह है कि किस प्रकार की प्रवृत्ति है वर्तमान शिक्षा में, देखते हैं यहाँ पे आंसर दिए यहाँ पे पांच सेकंड के समय। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे वर्तमान शिक्षा की प्रवृत्ति यह है कि बालकों की शिक्षा या विकास वृद्धि का मूल्यांकन उनके व्यवहार के माध्यम से किया जाए। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा यहाँ पे फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन तो थोड़ा दिखाई, क्वेश्चन सही है, ऑप्शन थोड़ा देखते हैं, दिखाई दे रहा है फिर भी ऑप्शन देखेंगे, पहले क्वेश्चन देखेंगे फिर ऑप्शन देखते हैं। विद्यालयों में बालक केंद्रित शिक्षा की व्यवस्था कितने वर्षों के लिए होती है? फर्स्ट ऑप्शन है पांच से दस वर्ष तक के बालकों के लिए, सेकंड है छह से दस वर्ष तक के बालकों के लिए, थर्ड है सात से बारह वर्ष तक के बालकों के लिए, फोर्थ है आठ से चौदह वर्ष तक के बालकों के लिए। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि विद्यालयों में बाल केंद्रित शिक्षा का या शिक्षा की व्यवस्था कितने वर्षों तक के लिए होती है? तो जैसे कि यहाँ पे बात करेंगे, यह व्यवस्था हमारी छह से दस वर्ष के बालकों के लिए होती है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रगतिशील शिक्षाविदों के विचार से पाठ्यक्रम संबंधी अनुभवों की श्रृंखला को निर्धारित किया जाना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है छात्रों की रुचियों से सत्यता अनुक्रम में, सेकंड है आधारित पाठ्य पुस्तकों की संगठन के अनुरूप, थर्ड है विषय वस्तु की तार्किकता के आधार पर, फोर्थ है पाठ्यक्रम निर्माता के संगठन के आधार पर।
तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था कि प्रगतिशील शिक्षा या प्रगतिशील शिक्षाविदों की विचार पाठ्यक्रम संबंधी अनुभवों की श्रृंखला को निर्धारित किया जाना चाहिए किस प्रकार से, इस प्रकार के क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं, इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर होना चाहिए छात्रों की रुचियों से सत्यता अनुक्रम में। तो आंसर कौन सा होगा यहाँ पे हमारा? फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रेरणा का सिद्धांत, सेकंड है रुचि का सिद्धांत, थर्ड है चयन का सिद्धांत, फोर्थ है ये सभी। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं बाल केंद्रित शिक्षा, प्रेरणा का सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत, चयन का सिद्धांत। तो आंसर हमारा होना चाहिए यहाँ पे हमारा ये सभी, फोर्थ आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टिक कर देंगे यहाँ पे, आंसर हमारा फोर्थ यहाँ पे टिक कर देते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य है। फर्स्ट ऑप्शन है बालक का विनाश, सेकंड है बालक का विकास, थर्ड है बालक के परिवार का विकास, फोर्थ है ये सभी। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पे बात करेंगे प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य है बालक का विकास, आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत ऐसे वातावरण का निर्माण किया जाता है जिसमें बालक का हो सके। फर्स्ट ऑप्शन है सुंदरता का विकास, सेकंड है सामाजिक विकास, थर्ड है शारीरिक विकास, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा है कि प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत ऐसे वातावरण का निर्माण किया जाए जिसमें बालक का हो सके सामाजिक विकास हो सके। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड आंसर हो जाएगा सामाजिक विकास। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्तमान समय में बाल केंद्रित शिक्षा पर जोर दिया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सी बाल केंद्रित शिक्षा की विशेषता नहीं है? क्वेश्चन नहीं में पूछा गया, सी टेट में भी इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना होगा। पहले क्वेश्चन सही से पढ़ेंगे तब आंसर देंगे। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, बालक के सर्वांगीण या सर्वांगीण विकास पर जोर देना, सेकंड है बालक के मनोविज्ञान को समझना, थर्ड है बालक को केवल तथ्यात्मक ज्ञान से अवगत कराने पर जोर देना, फोर्थ है बालक के मनोविज्ञान को समझते हुए उसकी समस्याओं को दूर करना। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्तमान समय में बाल केंद्रित शिक्षा पर जोर दिया जाता है, बाल केंद्रित शिक्षा की विशेषता नहीं है, तो नहीं पूछा गया है। तो यहाँ पे जैसे कि ऑप्शन में आपको थर्ड में दिख रहा होगा केवल, केवल जब बढ़ाता है तो हमारा ये नेगेटिविटी दर्शाता है, या नेगेटिविटी जैसे कि हमारे आंसर नहीं होते हैं और नहीं में जब आंसर हो तो हमारा 90% आंसर इसमें से निकलते हैं। तो बालक को केवल तथ्यात्मक ज्ञान से अवगत कराने पर जोर देना, हमें बालक को केवल तथ्यात्मक ज्ञान नहीं देना, हमें बालक के संपूर्ण ज्ञान की आवश्यकता है और उससे ज्ञान को अवगत कराने की जोर देने की आवश्यकता है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होगा हमारा थर्ड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इस क्वेश्चन को स्किप करेंगे, ये क्वेश्चन हो रहा है पहले से, इसे भी करेंगे। क्वेश्चन देखेंगे थर्टी टू, बाल केंद्रित शिक्षा में निम्न में से कौन सा तत्व नहीं है? यह भी क्वेश्चन नहीं है पूछा गया है, कौन सा तत्व नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन है संतोष, सेकंड है निष्क्रियता, थर्ड है खेल, फोर्थ है प्रेरणा। तो बाल केंद्रित शिक्षा में कौन सा तत्व नहीं है निम्नलिखित में से? तो जैसे कि अभी बात करते हैं, नहीं वाला तत्व होगा जो कि सेकंड हो जाएगा निष्क्रियता। बाल केंद्रित शिक्षा में बच्चे को क्या है, निष्क्रिय नहीं रखना है, सक्रिय रखना है। बच्चा स्वयं करेगा, स्वतंत्र रूप से करेगा, लोकतांत्रिक माहौल होगा क्लास के अंतर्गत। तो यहाँ पे इस तरीके से काम करना है, नहीं में आंसर हमारा निष्क्रिय हो जाएगा। तो आंसर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी क्वेश्चन स्किप करेंगे इसे भी। बाल केंद्रित शिक्षा के पाठ्यक्रम में संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह भी क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। तो ऑप्शन देखेंगे इसके। फर्स्ट ऑप्शन है पाठ्यक्रम का विकास व्यक्तिगत विभिन्नताओं, प्रेरणाओं, मूल्यों एवं सीखने के सिद्धांतों के मनोवैज्ञानिक ज्ञान के आधार पर किया जाना चाहिए। सेकंड है पाठ्यक्रम बनाने में शिक्षक यह ध्यान रखता है कि विद्यार्थी और समाज की क्या आवश्यकता है और सीखने की कौन सी क्रियाओं से ये आवश्यकताएं सर्वोच्चतम रूप से पूर्ण हो सकती हैं। थर्ड है पाठ्यक्रम बनाते समय शिक्षा की आवश्यकताओं एवं विद्यालय में उपलब्ध सुविधाओं का ध्यान रखा जाना चाहिए। फोर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि बाल केंद्रित शिक्षा पाठ्यक्रम संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है, कथन सही नहीं के बारे में पूछा है। तो जैसे यहाँ पे बात करेंगे आंसर होना चाहिए इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड आंसर हो जाएगा कि पाठ्यक्रम बनाते समय शिक्षा की आवश्यकताओं एवं विद्यालय में उपलब्ध सुविधाओं का ध्यान रखना चाहिए। यह क्वेश्चन हमारा नहीं होगा, तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं, जिससे आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान की देन है। फर्स्ट ऑप्शन है क्रिया केंद्रित शिक्षा, सेकंड है बाल केंद्रित शिक्षा, थर्ड है अध्यापक केंद्रित शिक्षा, फोर्थ है विषय वस्तु केंद्रित शिक्षा। तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षा मनोविज्ञान की देन है, तो यहाँ पे बात करेंगे बाल केंद्रित शिक्षा की देन है, आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सेकंड आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाल केंद्रित शिक्षा के समर्थक के तौर पर आपके अनुसार निम्नलिखित में से किसका महत्व सर्वाधिक है? फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षक बालक के व्यक्तित्व का कहां तक विकास कर पाता है। सेकंड है शिक्षक कितना ज्ञानी, आकर्षक और गुणयुक्त है। थर्ड है शिक्षक अपने विद्यालय को कितना अधिक भव्य दर्शा पाने में सक्षम है। फोर्थ है शिक्षक की पहचान का दायरा कितना विस्तृत है। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि बाल केंद्रित शिक्षा सार्थक के तौर पर आपके अनुसार निम्नलिखित में से किसका महत्व सर्वाधिक है? बाल केंद्रित शिक्षा के लिए कौन सा महत्व सबसे ज्यादा उपयुक्त होगा, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं शिक्षक बालक के व्यक्तित्व का कहां तक विकास कर पाता है, इसके अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इस क्वेश्चन को स्किप करेंगे, थोड़ा हो रहा है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत बालक में आत्मानुशासन के विकास के लिए किस बात पर जोर दिया जाना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है अनुशासन बनाए रखने के लिए सख्त आदेश। सेकंड है बालकों में उत्तरदायित्व की भावना के विकास पर। थर्ड है प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत आत्मानुशासन के विकास पर जोर नहीं दिया जाता। फोर्थ है अनुशासन सॉरी आत्मानुशासन के लिए विभिन्न दृष्टांतों द्वारा बालकों को समझने पर। तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा है कि प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत बालकों में आत्मानुशासन के विकास के लिए किस बात पर जोर दिया जाना चाहिए, आत्म विकास के या आत्मानुशासन विकास के लिए किस बात पर सबसे ज्यादा जोर दिया जाना चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत। तो यहाँ पे आंसर दीजिएगा, इसके अकॉर्डिंग आंसर हुआ हमारे यहाँ पे सेकंड, बालकों में उत्तरदायित्व की भावना के विकास पर जोर देना चाहिए। तो आंसर सेकंड हो जाएगा, टिक करेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन हो रहा है, स्किप करेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाल केंद्रित शिक्षा को व्यवहार में लाने वाले शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से किसकी जानकारी रखना अधिक आवश्यक है? फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षक के लिए बालक के व्यवहार के मूल आधारों के बारे में जानने से अधिक आवश्यक है कि वह उसके परिवार के बारे में जाने। सेकंड है शिक्षक केवल बालक की रुचियों को जाने। थर्ड है शिक्षक को बालक के बारे में भले ही कुछ जानकारी ना हो, किंतु उसकी परिवार की आर्थिक स्थिति के बारे में उसे अवश्य पता होना चाहिए। फोर्थ है बालक के संबंध में शिक्षक को उसके व्यवहार के मूल आधारों, आवश्यकताओं, मानसिक स्तर, रुचियों, योग्यताओं, व्यक्तित्व इत्यादि का विस्तृत ज्ञान होना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि बाल केंद्रित शिक्षा को व्यवहार में लाने के लिए शिक्षक को निम्नलिखित में किसकी जानकारी होना अति आवश्यक है या अधिक होना चाहिए। तो जैसे कि हम बात करते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बालक के संबंध में शिक्षक को उसके व्यवहार के मूल आधारों, आवश्यकताओं, मानसिक स्तर, रुचियों, योग्यताओं, व्यक्तित्व आदि का विस्तृत ज्ञान होना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा यहाँ पे फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बाल सॉरी विद्यार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पे क्वेश्चन हो रहा है, देख लेते हैं फिर भी। सभी विद्यार्थियों के लिए समान स्तर की पाठ्यचर्या का अनुगमन करना। सेकंड है बाल के शिक्षा सॉरी बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और विद्यार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना। थर्ड है शिक्षार्थियों में व्यक्तित्व भिन्नता को समाप्त करने के लिए हर संभव उपाय करना। फोर्थ, धीमी गति से सीखने वाले विद्यार्थियों को विशेष विद्यालयों में भेजना। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको आंसर पता चल गया होगा वैसे कि विद्यार्थियों में व्यक्तित्व भिन्नता को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय को किस प्रकार का सहयोग करवाना चाहिए। तो उन्हें क्या है, बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और विद्यार्थियों को सिखाने के लिए अनेक अवसर उपलब्ध कराने चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर हमारा इस पर लगा हुआ ठीक यहाँ पे सेकंड आंसर हो जाएगा। दो हज़ार सी टेट तेरह में आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों यहाँ सेंसर यहीं समाप्त होता है। अगर क्वेश्चन पसंद आते हैं तो जैसे ज़्यादा शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।